Assalamu alaikum and welcome to this video series on tax awareness by befiler.com, your digital tax advisor. आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे ये वो टॉपिक है जिसका मरहला टैक्स पेयर्स के लिए बड़ा ही मुश्किल और बड़ा ही एक दुश्वारी का मरहला होता है। आज हम Audit को डिस्कस करेंगे। Audit जो है वो FBR के कवानीन के हिसाब से अगर हम income tax लॉज की बात करें तो दो मेथड्स हैं, दो स्ट्रीम्स हैं जिसके थ्रू किसी भी टैक्स पेयर का मैटर जो है वो Audit में सिलेक्ट किया जाता है। ओरिजिनली ओरिजिनली जो सेक्शन है that is section 177, जिसके अंदर एक कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू के पास ये पावर्स हैं कि वो किसी भी टैक्स पेयर के हवाले से पिछले जो छः साल गुजरे हैं उन छः सालों में से कोई भी साल वो पिक कर सकते हैं कि अच्छा ये एक पर्टिकुलर ईयर है और इस हवाले से मैं आपका Audit करना चाहता हूँ। और इसमें they are only required to give their reasons. उन्होंने अपने रीजंस ज़रूर अलबत्ता राइटिंग में आपको देने हैं कि बेस्ड ऑन these reasons हम आपका Audit जो है वो सिलेक्ट कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल इसके अलावा और कोई उनके पास लिमिटेशन नहीं है। सो, इन छः सालों के हवाले से जो भी साल एक कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू चाहें वो आपका केस जो है वो Audit में ओपन कर सकते हैं without any restriction, without any limitation. तो ये ओरिजिनली सेक्शन है सेक्शन 177, जिसके अंदर ये कमिश्नर को एम्पावर करते हैं कि आपका मैटर जो है वो Audit में टेकअप किया जा सके। लेकिन इसके साथ साथ जहाँ पे कॉम्प्लिकेशन अब स्टार्ट होती है उस पर ज़रा हम आते हैं। 2010 में सेक्शन 214 सी के नाम से एक सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया जिसमें जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का बोर्ड है, the board जो कि गवर्नेंस बॉडी है, उनको इन पावर्स के साथ वेस्ट किया गया कि अच्छा उनके पास भी अब ये पावर्स हैं कि वो आ, किसी इंडिविजुअल को सर्टन पैरामीटर्स के बेसिस पे, या तो वो रैंडम सिलेक्शन होगी या वो पैरामीट्रिक सिलेक्शन होगी, बोर्ड के पास भी ये पावर है कि वो अब उनका Audit जो है वो टेकअप कर सकते हैं, उनको Audit के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। और फिर उसका बकिया जो प्रोसीजर होगा वो ऐसे ही होगा जैसे सेक्शन 177 में एक कॉम्प्रिहेंसिव Audit किया जाता है। अच्छा, जब ये सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ तो फिर टैक्स पेयर्स की तरफ से ये कंटेंशन आया कि जब आपने ये पावर बोर्ड को दे दिया है तो फिर ये पावर कमिश्नर के पास तो नहीं होना चाहिए। बोर्ड के पास जब ये पावर वेस्ट हो गया तो अब ये सिर्फ बोर्ड के पास ही पावर होना चाहिए कि किसका मैटर जो है वो Audit के लिए सिलेक्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोनों का जो सिलेक्शन मेथड है, मेथडोलॉजी है किसी भी टैक्स पेयर को for the purpose of audit, वो बड़ा डिफरेंट है। बोर्ड क्या करता है, बोर्ड जो है जैसे सेक्शन में भी लिखा गया कि किसी भी इंडिविजुअल को अगर Tax Audit के लिए टेकअप किया जाएगा तो वो एक कंप्यूटर बैलेट होगा, या तो वो रैंडम बैलेट होगा, या वो पैरामेट्रिक सिलेक्शन होगी।
और बोर्ड का तरीक़ेकार ये है कि सालाना बेसिस पे एक Audit पॉलिसी इनिशिएट की जाती है, जिसमें बाकायदगी से बताया जाता है कि ये सर्टन केसेस हैं जिन्हें हम एक्सक्लूड कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल वेरी कॉमनली जो सैलरीड केसेस हैं उन्हें एक्सक्लूड किया जाता है, जो पेंशन के केसेस हैं उन्हें एक्सक्लूड किया जाता है। ऐसे ही अगर किसी की सोल इनकम जो है वो फिक्स टैक्स रिजीम के अंदर आती है, जैसे फॉर एग्जांपल एक्सपोर्टर्स हैं, जैसे for example profit on debt for individuals हैं, तो इन तमाम केसेस को भी इस Audit सिलेक्शन के अंदर से एक्सक्लूड किया जाता है। तो ये एक बाकायदगी से एक Audit पॉलिसी देता है जो बोर्ड है वो एनुअल बेसिस पे, और उसके बेसिस पे फिर किसी को भी Audit के लिए टेकअप किया जाता है, उनका मैटर टेकअप किया जाता है। लेकिन इस सेक्शन में बहरहाल ये ज़रूर मेंशन है कि इसके जो पैरामीटर्स होंगे उन्हें कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा। ये पैरामीटर्स कभी भी जो है वो board by and large public नहीं करता। अलबत्ता एक जजमेंट है सुपीरियर कोर्ट्स की, जिसके बेसिस पे अब ये इस पर कंसेंसस है, इस पर क्लैरिटी है कि अगर किसी एक इंडिविजुअल का मैटर सेलेक्ट किया जाता है for the purpose of audit by the board, तो उस इंडिविजुअल के पास राइट है कि वो बोर्ड से ये क्वेश्चन कर सकता है कि आपने किन पैरामीटर्स की बेसिस पे मेरा ही केस इसमें सेलेक्ट किया है, and the board would not be required to disclose to that particular person only कि अच्छा आपके केस में हमने ये पैरामीटर्स थे जो हमने टेकअप किए। तो ये बोर्ड का एक तरीक़ेकार है। तो कंटेंशन टैक्स पेयर्स की तरफ से ये आया कि जब बोर्ड को आपने ये पावर दे दिया तो फिर कमिश्नर के पास अंडर Section 177 ये पावर नहीं होना चाहिए कि वो भी हमारा मैटर अब जो है वो Audit में टेकअप कर पाएँ। जब भी कंटेंशन होता है तो जुडिशरी, हमारी जो ऑनरेबल जुडिशरी है, उन्हीं के पास ही जाया जाता है, उन्हीं का ही दरवाज़ा खटखटाया जाता है। फिर इसी तरीके से 2012 में लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से एक जजमेंट आई जिसमें इस पोजीशन को अपहोल्ड किया गया, इस पोजीशन को ही जो है वो अडॉप्ट किया गया कि आफ्टर 214 सी अब केसेस जो है वो बोर्ड की तरफ से ही टेकअप किए जाएंगे, कमिश्नर के पास ये पावर नहीं होगा। लेकिन जैसे ही ये जजमेंट आई तो फिर लॉ में एक अमेंडमेंट की गई जिसमें स्पेसिफिकली 177 के अंदर भी एंड 214 सी के अंदर दोनों जगह ये लिखा गया कि ये जो कमिश्नर का इंडिपेंडेंट एक पावर है under section 177, this is independent from 214 C, यानी बोर्ड चाहे तो आप Audit पॉलिसी के हिसाब से वो किसी भी इंडिविजुअल को टेकअप करेंगे based on the parameters in the policy, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कमिश्नर का अपना जो पावर है पिछले छः सालों के हवाले से आपके मैटर को Audit में टेकअप करने का, वो एक्सक्लूड नहीं हो जाता। तो फिर कानून में जब ये चीज़ स्पेसिफिकली इंक्लूड की गई तो फिर दोबारा इसको कंटेस्ट किया गया कोर्ट्स में। एंड then again 2015 में एक जजमेंट आई अगेन सुपीरियर कोर्ट्स की तरफ से, जिसमें ये कैटेगोरिकली कंक्लूड किया गया कि अब क्योंकि ये कानून में दोबारा से तरमीम लाई गई है तो अब कमिश्नर के पास अलहदा और एक अलग अपना पावर है जिसके थ्रू वो चाहें तो आपके मैटर को Audit के लिए टेकअप कर सकते हैं। तो ये एक ओवरऑल पिक्चर है, एक ओवरऑल सिनेरियो है।
जिसके बेसिस पे हमारे सामने दो ब्रॉड स्ट्रीम्स नज़र आती हैं जिसके थ्रू आपका matter as an individual tax payer, as a corporate, as as an organization जो है वो Audit में by tax authorities take up किया जा सकता है। अच्छा, ये जो जब Audit इनिशिएट होता है ना, तो एक तो 177 के अंदर भी कमिश्नर के पास पावर है कि आपसे रिकॉर्ड्स वगैरह तलब किए जाएं, लेकिन एक फिर Section है 176, इसके अंदर भी उनके पास बड़े कॉम्प्रिहेंसिव पावर्स हैं जिसके अंदर वो आपसे तमाम Information आपके हवाले से भी मांग सकते हैं, और अगर फॉर एग्जांपल किसी और टैक्स पेयर का वो Audit कंडक्ट कर रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में भी वो आपसे Information उनके हवाले से भी मांग सकते हैं। तो बड़ी comprehensive powers under under section 176 जो हैं वो कमिश्नर को दिए गए हैं कि अच्छा ये ये तमाम Information वो आपसे मांग भी सकते हैं, आपकी फ़िज़िकल प्रेजेंस भी इंश्योर करा सकते हैं, आपसे ओथ लेके आपकी टेस्टमनी वगैरह भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, और इन तमाम मैटर्स में उनके पास वही सारे पावर्स होंगे जो कि एक सिविल कोर्ट के पास पावर्स होते हैं। तो ये बड़ी एक स्वीपिंग पावर्स हैं जो कि इन सेक्शंस के थ्रू कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू को दिए गए हैं। लेकिन इन एनी केस मेरा मैसेज जो है, हमारा मैसेज आपके लिए ये है कि आपने इन सारी कॉम्प्रिहेंसिव रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए आपने ऐसा नहीं सोचना कि this should not be a deterrent for you कि हम कंप्लाइंस की तरफ ना जाएं और ये क्योंकि इतनी ज़्यादा सख्त रिक्वायरमेंट्स हैं, क्योंकि कानून का जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर है income tax का वो यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट के ऊपर बेस्ड है। आ, पहले सबसे पहले क्या होता है कि जब आप अपना टैक्स रिटर्न देते हैं तो उसे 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 विदाउट एनी क्वेश्चन माना जाता है कि अच्छा यही आपकी डेक्लेरेशन है, और फिर सिर्फ इस चीज़ को डेटर करने के लिए कि लोग इस चीज़ का मिसयूज़ ना करें, Audit जो है वो उस बाद ही किया जाता है। और बड़ा ही कम आप देखेंगे, जैसे Audit पॉलिसी भी अगर आप कभी देखें तो उसमें बताते हैं कि अच्छा जो भी टोटल टैक्स फाइलर्स हैं उसका हम point seven five percent, point seven percent, point six percent सिर्फ Audit करेंगे, इससे ज़्यादा लोगों को Audit नहीं करेंगे। तो बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनका पूरी ज़िंदगी में कभी Audit ओपन नहीं किया जाता। तो इस वजह से this should not be a deterrent for you. आप फुल कंप्लायंस करें, मैक्सिमम कंप्लायंस करें। ये सिर्फ उन लोगों के लिए एक डिटरिंग फैक्टर है जो कि टैक्स इवेजन करते हैं, जो कि मिस रिप्रेजेंटेशन करते हैं अपनी टैक्स रिटर्न्स के अंदर। So with that message, this is Farrukh Rashid from Befiler signing off. आप हमारे साथ ज़रूर कनेक्टेड रहें ताकि इस किस्म की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आपके साथ शेयर करें। Thank you.